Hello students, good morning, welcome to my YouTube channel the educationist और मैं हूं arshad inam और आज हम बात करने वाले हैं raoult's Law की। आपने देखा कि पिछली वीडियो में हमने जाना हेनरी लॉ के बारे में, हेनरी लॉ क्या होता है और हेनरी लॉ हमें कैसे बताता है कि प्रेशर का क्या इफेक्ट पड़ता है solubility of the gas in a liquid. तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आज हम बात करने वाले हैं ऐसा ही एक और नियम जो बिल्कुल सिमिलर होता है हेनरी लॉ के, इसको हम कहते हैं raoult's Law। ठीक है, तो without wasting time let start. तो अक्सर देखा जाए तो raoult's Law आपके लिक्विड लिक्विड solutions और आपके सॉलिड इन लिक्विड solutions के ऊपर अप्लाई किया जाता है। तो अगर हम वेपर प्रेशर की बात करें लिक्विड solutions की, तो मान लीजिए हमारे पास कोई आ, कोई बाइनरी सॉल्यूशन है, ठीक है, उस बाइनरी सॉल्यूशन में हमारे पास दो कंपोनेंट हैं जिसको कंपोनेंट वन और कंपोनेंट टू कहते हैं। ठीक है, तो उनके अगर हम दोनों लिक्विड के दोनों कंपोनेंट के पार्शियल प्रेशर की बात करें तो यहाँ पर हम मान लेंगे कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर पी वन और कंपोनेंट टू का पार्शियल प्रेशर टू। उनके मोल फ्रैक्शन की बात करें तो एक्स वन और एक्स टू हो जाएंगे। तो keeping these thing in your mind let's explain the Raoult's Law. तो फ्रेंच केमिस्ट थे फ्रांसियोज मार्टे राउल्ट, उन्होंने 1886 के अंदर एक क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप निकाला पार्शियल प्रेशर्स और solutions के अंदर जितने भी आपके लिक्विड के मोल फ्रैक्शंस होते हैं उनके बीच। तो ये लॉ हमें बताता है for a solution of volatile liquid, यानी कि एक दो एक ऐसा सॉल्यूशन जो दो वोलेटाइल लिक्विड से मिलकर बना हो, उनके जो पार्शियल प्रेशर होंगे वो यहाँ पे लिखा होता है partial pressure of each component of the solution is directly proportional to its mole fraction present in the solution. यानी कि किसी भी लिक्विड लिक्विड बाइनरी सॉल्यूशन के अंदर जो किसी भी पर्टिकुलर कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर होगा वो सॉल्यूशन के अंदर जितना लिक्विड का मोल फ्रैक्शन घुला हुआ है उसके प्रोपोर्शनल होगा। बाकी यहाँ पर दिया हुआ है P one proportionally direct directly proportional to the mole fraction of component one, यानी कि एक्स वन। यहाँ पे हम एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लेंगे जिसको कहेंगे P naught one. P naught one उसी कंपोनेंट का प्योर फेस में वेपर प्रेशर माना गया है। दूसरे कंपोनेंट की अगर बात करें तो पी टू प्रोपोर्शनल हो जाएगा एक्स टू, और यहाँ पर हम एक पार्सनलिटी प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लेंगे is equals to P naught two X two. तो ये हमारा दूसरे कंपोनेंट के लिए हो जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ भी है, देख सकते हैं आप।
तो कंपोनेंट वन और कंपोनेंट टू के पार्शियल प्रेशर को ध्यान में रखते हुए अगर हम टोटल प्रेशर की बात करें तो हम यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे Dalton law of partial pressure. तो उसके अकॉर्डिंग होता है total pressure is equal to P one plus P two. तो पी वन की जगह हम यहाँ पर raoult's Law की कंपोनेंट पी का यहाँ पे ये एक्सप्रेशन रखेंगे, पी टू के लिए हम यहाँ पर ये रखेंगे। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। ये इक्वेशन हमें ये बताती है कि हमें दोनों कंपोनेंट के पार्शियल प्रेशर की के बारे में पता होना ज़रूरी नहीं है या मोल फ्रैक्शन का पता होना ज़रूरी नहीं है। एक बाइनरी सॉल्यूशन जो दो लिक्विड वोलेटाइल से मिलकर बना है उनमें से अगर हमें एक कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन या पार्शियल प्रेशर पता हो तो हम टोटल जो प्रेशर होगा सॉल्यूशन का वो कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये था आपका raoult's Law, इसको अच्छे से आप देख लीजिएगा। मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में हेनरी लॉ के बारे में बात की थी। तो हेनरी लॉ की अगर हम बात करें तो वो एक्सप्रेशन मैंने पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया है। उसका जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन था वो ये था P one is equals to K H और एक्स वन। अगर कंपोनेंट वन की बात करें तो यहाँ पर प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लिया गया है, हेनरी कांस्टेंट। और अगर हम raoult's Law की बात करें तो raoult's Law में हमारे पास अगर हम कंपोनेंट वन की बात करें तो यहाँ पर ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आ जाता है। तो अगर आप देखें दोनों वी दोनों जो लॉज हैं वो लगभग सेम ही हैं, बस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट का डिफरेंस आता है, तो दोनों लगभग चीज़ें सेम ही हैं। हेनरी लॉ हमें बताता है प्रेशर का effect gas in liquid solution के अंदर, और आपका जो raoult's Law है वो हमें बताता है कि लिक्विड और सॉलिड इन लिक्विड के अंदर, या तो लिक्विड लिक्विड बाइनरी सॉल्यूशन हो या फिर सॉलिड इन लिक्विड सॉल्यूशन हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम देखते हैं vapour pressure of solutions of solid in liquid. अगर यहाँ पर सॉल्यूट आपका सॉलिड है तो हम इसको कैसे एप्लीकेबल करेंगे। बच्चों आगे मैं आपको ideal and non ideal solution समझाने वाला हूँ। उसको समझने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि एक प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर और एक सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर में क्या डिफरेंस आता है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी पॉइंट के ऊपर आपके कॉलिगेटिव चारों के चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ बेस्ड हैं, तो ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए हमारे पास कोई यहाँ पर एक प्योर सॉल्वेंट है, उसका हमने जो भी आपका वेपर प्रेशर आएगा उसको हम कैलकुलेट करके रख लेते हैं। अब उस ही सेम क्वांटिटी में सेम टेम्परेचर पर उस प्योर सॉल्वेंट के अंदर हम कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूशन ऐड करते हैं, सॉल्यूट ऐड करते हैं सॉलिड। अब यहाँ पर नॉन वोलेटाइल दिया हुआ है। नॉन वोलेटाइल एक ऐसा कंपोनेंट होता है, एक ऐसा सॉल्यूट होता है जिसको इवापोरेट नहीं किया जा सकता, जिसकी वेपर ना बनती हो। तो जब हम उसके अंदर कुछ, यहाँ पे जो भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ सारा का सारा लिखा हुआ है, आप with the help of this video आप इसको समझ के अच्छे से इसके नोट्स बना सकते हैं, जैसा मैंने लाइव स्ट्रीम में बतलाया है।
तो जब हम उसके अंदर कोई नॉन वॉलेटाइल सॉलिड सॉल्यूट डालेंगे तो वो जो सॉलिड होंगे वो इस सरफेस को कवर कर लेंगे और वो हिंडर करेंगे वाटर लिक्विड को इवेपोरेट होने में, जिससे क्या होगा, कंपैरेटिवली कम वेपर बनेगी, जिसकी वजह से आपके जो सॉल्यूशन होगा उसका जो वेपर प्रेशर है वो कम हो जाएगा। याद रखिएगा, in comparison to the solvent, अगर हम सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर की बात करें तो आपका सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा और सॉल्यूशन का कम होगा, क्योंकि non volatile solid solute solvent की सरफेस को पूरी तरीके से कवर कर देता है और रुकावट पैदा करता है लिक्विड को इवेपोरेट होने में। तो याद रखिएगा, आपके सॉल्वेंट का जो वेपर प्रेशर होगा वो सॉल्वेंट सॉल्यूशन से ज़्यादा होता है, सॉल्यूशन का कम होता है सॉल्वेंट की प्रेजेंट में। तो ये सब यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको देख लीजिएगा। बाकी इस केस में भी आपका जो raoult's Law है वो बिल्कुल सेम रहता है। For any solution the partial pressure of the each volatile component in the solution is directly proportional to its mole fraction. वही है ये Raoult's Law solid in liquid के केस में भी, जो हमने अभी ऊपर देखा लिक्विड एंड लिक्विड के केस में। अब raoult's Law हमारे सॉल्यूशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। On the basis of the Raoult law हमने जितने भी सॉल्यूशंस होते हैं हमारे बाइनरी लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन की हम बात कर रहे हैं, तो वो उन्होंने उसको दो पार्ट में डिवाइड किया है, ideal solution and non ideal solution. ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं आइडियल सॉल्यूशन क्या होते हैं। तो the solution which obey Raoult law over the entire range of concentration are known as ideal solution. यानी कि ऐसे सॉल्यूशन जो सभी कॉन्सेंट्रेशन रेंज में raoult's Law का फॉलो करते हैं वो आइडियल सॉल्यूशन कहलाते हैं। बेसिकली ideal solution बहुत रेयर देखे जाते हैं, लेकिन टेम्परेचर एंड प्रेशर की स्पेशल कंडीशंस में हम raoult's Law को फॉर्म कर सकते हैं। इनके लिए जब दो कंपोनेंट हम मिक्स करते हैं आइडियल सॉल्यूशन बनाने के लिए, तो इनके केस में एंथैल्पी चेंज आपका ज़ीरो होता है और आपका वॉल्यूम चेंज भी ज़ीरो होता है। और बेसिकली नॉर्मल सॉल्यूशन के लिए दोनों चीज़ें अलग होती हैं, वहाँ पे एंथैल्पी चेंज भी होता है, वॉल्यूम डिफरेंस भी आता है। ठीक है, लेकिन आइडियल सॉल्यूशन के केस में एंथैल्पी और वॉल्यूम चेंजेस आपके डिफरेंस होते हैं। और अगर हम कंपोनेंट के इंट्रैक्शंस की बात करें तो ideal solutions के अंदर जो आपके कंपोनेंट होंगे उनके अंदर प्योर कंडीशन में ए ए टाइप और बी बी टाइप के इंट्रैक्शन क्रिएट होंगे। अगर हमारे पास बाइनरी सॉल्यूशन है, दो कंपोनेंट जिनमें ए और बी मिले हुए हैं, तो जब हम उनको मिक्स करेंगे तो जो नए इंट्रैक्शंस बनेंगे ए बी, ठीक है, वो उनका जो मैग्नीट्यूड होगा वो हर तरीके से ए ए और बी बी के बिल्कुल इक्वल होगा, जिसकी वजह से आपका आइडियल सॉल्यूशन बन जाएंगे। एग्जाम में ideal solutions के एग्जाम्पल पूछे जाते हैं। मैंने पहले ही जैसा आपको बताया कि वैसे तो बहुत रेयर होते हैं, लेकिन फिर भी special conditions of temperature and pressure पे आइडियल सॉल्यूशन बनाए जा सकते हैं। जैसे n hexane and n heptane, bromoethane and chloroethane और बेंजीन और टोलुइन, इनकी जो सजेस्टेड क्वांटिटीज़ हैं अगर हम उनको मिलाएंगे तो आपके आइडियल सॉल्यूशन फॉर्म हो जाएंगे।
दूसरी कैटेगरी आती है आपकी नॉन आइडियल सॉल्यूशन। ये बिल्कुल ideal solutions के बिल्कुल अपोजिट है। When a solution does not obey Raoult law over entire range of the concentration called non ideal solution. ज़्यादातर 95% सॉल्यूशन आपके non ideal solutions ही होते हैं। जो वेपर प्रेशर होता है वो या तो raoult's Law के अकॉर्डिंग हायर होगा या आपका लोअर होगा। उस बिहाफ पर हमने इनको non ideal solutions को टू पार्ट में डिवाइड किया है। अगर किसी भी non ideal solution का वेपर प्रेशर raoult's Law द्वारा बताई गई वैल्यू से ज़्यादा है तो उसको पॉजिटिव डेविएशन कहेंगे, अगर लोअर है तो उसको नेगेटिव डेविएशन कहेंगे। तो हम इनको बारी बारी देखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे पॉजिटिव डेविएशन वाली। तो ऐसे सॉल्यूशन जिनको मिलाने पर उनका वेपर प्रेशर raoult's Law के प्रिडिक्शन में ज़्यादा आता हो वो आपके पॉजिटिव डेविएशन वाले solutions कहलाएंगे। इनमें ए बी जो नए कंपोनेंट इंटरेक्शंस बनेंगे वो वीकर होंगे जो ओरिजिनल प्योर फॉर्म में ए ए और बी बी इंटरेक्शंस की कंपैरिजन में अगर हम बात करें। इसकी वजह से क्या होगा, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस वीकर होंगे तो लिक्विड ज़्यादा तरीके से इवापोरेट होगा, जिससे क्या होगा, वेपर प्रेशर आपका बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर ये फिगर 2.6 दी हुई है, इसके अकॉर्डिंग हम आइडियल non ideal solution को देखने वाले हैं, तो ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए हमारे पास यहाँ इस कंडीशन में प्योर कंडीशन में कंपोनेंट टू का एक मोल फ्रैक्शन है, यहाँ पर दो है। जब हम दोनों को मिक्स करेंगे तो ये मान लीजिए प्योर कंडीशन में या वेपर प्रेशर है कंपोनेंट वन का और ये दूसरे कंपोनेंट का वेपर प्रेशर होगा। तो अगर हम raoult's Law के अकॉर्डिंग देखें तो वेपर प्रेशर इतना आना चाहिए, लेकिन जो ए बी इंटरेक्शंस हैं उनका वीकर होने की वजह से इवापोरेशन ज़्यादा होगा, जिससे आपका वेपर प्रेशर ज़्यादा आएगा raoult's Law के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो that's why वो आपका वेपर प्रेशर वहाँ पर ज़्यादा आएगा। और अगर हम इस तरह के solutions के एग्जांपल की बात करें तो जैसे एथेनॉल और एसीटोन एटसेट्रा आ जाता है। ठीक है, तो इन दोनों को मिक्स करेंगे तो आपका सॉल्यूशन बन जाएगा। तो उम्मीद है आपको बात समझ में आ रही होगी। उसके बाद बात करते हैं नेगेटिव डेविएशन वाले सॉल्यूशन। इनमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जो होंगे ए बी नए बनने वाले होंगे वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होंगे ए ए और बी बी के कंपैरिजन में, जिससे इवापोरेशन हिंडर्ड होगा, कंपैरेटिवली कम इवापोरेशन होगा और आपका इवापोरेशन कम होने की वजह से आपका वेपर प्रेशर कम आएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ डायग्राम में देखते हैं, ये कंपोनेंट टू, ये इसका वेपर प्रेशर, ये कंपोनेंट वन, ये इसका वेपर प्रेशर, दोनों को मिक्स करेंगे, ये वेपर प्रेशर आ जाएगा, पार्शियल प्रेशर आ जाएगा टू कंपोनेंट का और ये आ जाएगा वन कंपोनेंट का। दोनों को मिक्स करेंगे तो raoult's Law के अकॉर्डिंग इतना वेपर प्रेशर आना चाहिए, लेकिन जैसा कि आप लोग डायग्राम में देख पा रहे हैं नए ए बी इंटरेक्शन स्ट्रॉन्गर होने की वजह से प्रेशर कम बनेगा, इवेपोरेशन कम होगा। तो आप देख सकते हैं दोनों बिल्कुल अपोजिट हैं। ये पॉजिटिव डेविएशन वाला है, इसका प्रेशर ज़्यादा है, ये नेगेटिव वाला है, इसका कम है। तो बात समझ में आ रही होगी आपकी। अगर हम इनके एग्जाम्पल की बात करें तो आपका फिनॉल और एनिलीन दोनों को अगर हम मिक्स करें तो आपका नेगेटिव डेविएशन वाला सॉल्यूशन बन जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा। सबसे पहले हमने यहाँ पर हेनरी लॉ को डिस्कस किया। हेनरी लॉ के बिहाफ पर हमने यहाँ पर raoult's Law को डिस्कस किया। दोनों लगभग सेम ही होते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे कंपैरिजन भी दिया हुआ है, मैंने मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी आप लोगों के साथ शेयर किया। यहाँ पर बताया इसने raoult's Law और हेनरी लॉ दोनों एक दूसरे से कैसे सेम होते हैं, सिर्फ प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट का डिफरेंस होता है। देन हमने वेपर प्रेशर की बात करी, सॉल्वेंट की और सॉल्यूशंस की, दोनों की कंपैरेटिवली, ठीक है। इसके बाद हमने on the behalf of Raoult law सभी सॉल्यूशन को टू पार्ट में डिवाइड किया। आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है मैंने आप लोगों को सारी जानकारी दे दी है, बाकी इस वीडियो में आप आगे पीछे करके देख भी सकते हैं। नॉन आइडियल सॉल्यूशन दो तरह के होते हैं आपके, नेगेटिव डेविएशन और पॉजिटिव डेविएशन। दोनों का डायग्राम के साथ, ये डायग्राम आपका पॉजिटिव डेविएशन के लिए, ये नेगेटिव के लिए है, इसको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा। और एग्जाम्पल, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और इस वीडियो को ज़रूरतमंद कोई बच्चा हो उसके साथ शेयर भी करें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पे और भी बहुत सारी वीडियोज़ रखी होंगी chemistry की टॉपिक वाइज, जो कि मैंने वहाँ पर सेपरेट प्लेलिस्ट बना रखी है। तो आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना और उनका ख्याल रखिए जो आप लोगों का ख्याल रखते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। This is your host and दोस्त arshad inam signing off. Have a nice day. Thank you all.